दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग को आपके अपने YouTube channel informative institute में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं तीस महत्वपूर्ण प्रश्न, जिस पे कि आपका DOP का भी होगा और आपके जनरल नॉलेज के भी होंगे, जो कि आपके पोस्टमैन, mts या फिर पोस्टल असिस्टेंट, इन सारी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। आज की वीडियो में हम यही देखने वाले हैं 20 से 30 प्रश्न आपके प्रैक्टिस के लिए भी बहुत ज़रूरी हैं और आपके एग्जाम के लिए भी बहुत ज़रूरी हैं। अगर आप लोग को इन प्रश्नों के आंसर पहले से पता है तो आप लोग कमेंट भी कर सकते हैं, और यदि नहीं पता तो आप हमारी वीडियो को देखकर उसे समझ सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन मैं पहले इंतज़ार करूंगा आपके कमेंट का ही कि हमारे कितने साथी कितना स्कोर लाते हैं। दोस्तों, हमारा टारगेट है टेन बटे टेन, मतलब सौ परसेंट होना चाहिए जितना भी स्कोर दिया जाता है। और आप लोग लास्ट में यह भी कमेंट कर दीजिएगा कि आपका पूरे क्वेश्चन में से कितना बना। जैसे तीस प्रश्न है तो आपका अट्ठाईस बटे तीस, पच्चीस बटे तीस, तीस बटे तीस, ये ज़रूर करिएगा। चलिए फिर वीडियो में देरी ना करते हुए हम अपने क्वेश्चन की ओर पहुंचते हैं, ठीक है। सबसे पहला प्रश्न हमारा है, यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन यूपीयू का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarter of Universal Postal Union UPU located? चार ऑप्शन है आपके लिए, अमेरिका, बांग्लादेश, है ना, स्विट्जरलैंड एंड भारत। इसका जो सही आंसर है वो आपको कमेंट कर देना है, लेकिन इसका आंसर आप लोग को पहले से देखने को मिल गया तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा है, इसका जो सही आंसर है वो आपका होगा स्विट्जरलैंड। अगला प्रश्न आपके सामने है, स्पीड पोस्ट सेवा की शुरुआत कब की गई थी? तो यहाँ पे आपको बताना है कि स्पीड पोस्ट की जो सेवा है, सर्विस है, ये कब से लॉन्च की गई है? उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ छियासी, दो हज़ार एक। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा दोस्तों? सी नंबर, उन्नीस सौ छियासी। अगला प्रश्न है, अगर आपके पास पाँच सौ दस रुपये की वीपी है तो उसमें कितना चार्ज लगेगा? तो आपको बताना है कि अगर आपके पास पाँच सौ दस रुपये की वीपी है तो आपको कितना रुपये देना पड़ेगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि वीपी में पाँच परसेंट कमीशन लगता है, ठीक है। अगर सौ रुपये अमाउंट है तो सौ रुपये में पाँच रुपये लगेगा और अगले सौ रुपये में फिर पाँच रुपये लगेगा, ठीक है। और बीस बीस रुपये में हर एक रुपये बढ़ते जाता है। ये उस टाइम की बात है जब पब्लिक लेता है, जहाँ से ये छुटकारा करवाता है, ठीक है, भेजने वाले के लिए नहीं है, क्योंकि इस प्रश्न में कई बार कई लोगों का कन्फ्यूजन भी हो गया है, इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं कि आपका जो भी कन्फ्यूजन है वो यहीं पे दूर हो जाए। जैसे पचम पच्चीस हो जाएगा प्लस जीरो जीरो से बीस रुपये तक एक रुपये और जुड़ जाएगा तो आपका छब्बीस रुपया हो जाएगा।
ठीक है, तो इसका आंसर आपको हो जाएगा सी नंबर 26। अगला प्रश्न और है आपके सामने, संपूर्ण विश्व में संचार का सबसे तेज और सस्ता साधन क्या है? क्या क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत ही सिंपल है आपके लिए। संपूर्ण विश्व में संचार का सबसे तेज और सस्ता साधन क्या है? Fastest and cheapest means of communication all over the world, R M S, email, post office, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा दोस्तों? ईमेल। ईमेल के माध्यम से आप बहुत जल्दी किसी तक भी अपने मैसेज को पहुंचा सकते हैं। 490 ग्राम के डाक भार वाले रजिस्टर लेटर में Postage charge कितना लगेगा? तो हमें यहाँ पास बताना है कि 490 ग्राम के डाक भार वाले रजिस्टर लेटर में Postage charge कितना लगेगा। तो रजिस्टर लेटर है, रजिस्टर पत्र पे Postage charge कितना कैलकुलेट होता है? 20 ग्राम पर 5 रुपये। आपको याद होना चाहिए कि 20 ग्राम पे 5 रुपये होता है। ठीक है, तो यहाँ पास इसका टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा? 500 ग्राम आप इसे मान लीजिए 20 ग्राम के हिसाब से, ठीक है, 480 तक, ठीक है, 500 के अंतर्गत आ जाएगा। तो 500 भागे 20 करके आप मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा 125 आंसर होगा। बाकी जो इसका आंसर आपका 125 रुपये होगा। इसे कैसे कैलकुलेट करते हैं इसकी वीडियो मैं बनाया हूँ, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दिया गया, आप वहाँ से देख सकते हैं। अगला प्रश्न आपके लिए, इंडियन पोस्टल ऑर्डर की शुरुआत कब की गई? ठीक है, when was the Indian postal order launched? 1923, 1935, 1949, 1971। इसका जो सही आंसर है वो आपको बताना है। इसका आंसर हो जाएगा 1935। फिलैट फिलैटली ब्यूरो की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? फिलैटली ब्यूरो की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? Philately bureau is established by S P, S S P, H O C, C P M G, D G. इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा head of circle, B number. अगला प्रश्न है, पोस्ट बॉक्स और पोस्ट बैग का छः महीने का किराया कितना है? तो हमें बताना है what is the six month rent of post box and post bag. इसका जो सही आंसर है वो दोस्तों बहुत ही सिंपल सा है, एक सौ साठ रुपये। डाक विभाग का शीर्ष प्रबंध निकाय कौन सा है? What is the apex management body of the department of post? Postal action task force, India post welfare organisation, India post service committee और पोस्टल सर्विस बोर्ड। तो जो सही आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा? बहुत ही सिंपल सा है, डी नंबर।
डाक विभाग निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्थापित किया गया है? तो यहाँ पास आपको बताना है कि जो डाक विभाग है निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्थापित किया गया है। तो यहाँ पास भी आपके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं और जो सही ऑप्शन है वो दोस्तों क्या हो जाएगा आपका डी नंबर, मतलब लॉर्ड डलहौजी के द्वारा स्थापित किया गया है। बुक पैकेट का खाली स्थान से अधिक नहीं होना चाहिए। बुक पैकेट का वजन पूछा गया है यहाँ पे कि कितने किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए, तीन किलोग्राम, पाँच किलोग्राम, आठ किलोग्राम और दस किलोग्राम। तो जो आपका सही आंसर है वो कितना किलोग्राम होना चाहिए? वो होना चाहिए आपका पाँच किलोग्राम, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ओके, अगला प्रश्न आपके सामने, ईएमओ कम से कम कितने रुपए तक भेजे भेजा जा सकता है? What is the minimum amount of EMO that can be sent? एक रुपया, सौ रुपया, एक हज़ार पाँच सौ। तो ईएमओ कम से कम आप एक रुपये का भी भेज सकते हैं। अगला प्रश्न, न्यूनतम और अधिकतम राशि क्या है जो आईएमओ के माध्यम से भेजी जा सकती है? What is the minimum and maximum amount that can be sent through IMO? तो आपको यहाँ पे बताना है कि न्यूनतम और अधिकतम राशि जो कि आईएमओ के माध्यम से भेजी जा सकती है। चार ऑप्शन है, चारों में से एक आंसर है और वो आंसर कौन सा सही है वो आपको कमेंट कर देना है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर, एक हज़ार से पचास हज़ार। अगला प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से head office, branch office, sub office का लेखा कार्यालय है। Which of the following is an accounting office of accounting office of head office, B office, sub office. तो हमें बताना है कि ये तीनों ऑफिस तीन प्रकार के पोस्ट ऑफिस होते हैं, आपको पता होगा, head office, B branch office और सब ऑफिस। तो इन सभी का लेखा कार्यालय कौन होता है? तो चार ऑप्शन हैं, sub office, branch office, TSO या फिर एच ओ एच ओ। तो यहाँ पास आपका सही आंसर हेड ऑफिस हो जाएगा। हेड ऑफिस आपका लेखा कार्यालय का भी, हेड ऑफिस आपका सब ऑफिस का भी लेखा होता है, खुद का भी होता है और ब्रांच ऑफिस का भी होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, post master after noticing injurious article contact whom. यहाँ पास हमारा हिंदी में क्वेश्चन दब गया है, लेकिन इसका आंसर आपको बताना है कि जो सही आंसर है वो क्या होगा। ठीक है, अगर पोस्ट मास्टर नोटिस करता है कि कोई भी आपका आर्टिकल क्या है, इंजीरियस है, आर्टिकल है, ख़राब है, तो किसे नोटिस करेगा? डीजी, पोस्टल असिस्टेंट, एचओसी और पुलिस को। तो ये सी नंबर को करेगा, एचओसी को।
किस प्रकार के डाक की वितरण में देरी होती है? What type of mail delivery is delayed? पत्र लेटर या फिर पार्सल या फिर पूरा अदा ना किया हो गया पत्र, मतलब अनपढ़ है, उपरोक्त सभी। तो इसमें होगा क्या आपका, जो पूरी तरह से प्रीपेड नहीं हुआ है, सी नंबर। अधीक्षक के बराबर कौन डाकघर में अधिकारों का प्रयोग करता है? अधीक्षक के बराबर कौन डाकघर में अधिकारों का प्रयोग करता है? निरीक्षक, प्रधान पोस्टमास्टर, एएसपी, टीपीएस। तो जो इसका सही ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा दोस्तों? प्रधान post master, B number. Okay. E S M O का पूरा नाम क्या है? इसका जो सही आंसर है वो आपका हो जाएगा सी नंबर, जो कि एकदम से बिल्कुल सही है। क्षेत्रीय बंडल में कितने वस्तु का होना जरूरी है? बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है ये। क्षेत्रीय बंडल में कितने वस्तुओं का होना जरूरी है? यह होगा आपका प्रश्न 25 आंसर इसका, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप किस पोस्टल सर्कल के अंतर्गत आता है? तो आपको यहाँ पास बताना है कि the union territory of Lakshadweep come under which circle? Maharashtra, Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh. तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? केरला के अंतर्गत। भारत में कहाँ पुष्कर मेले का आयोजन किया जाता है? अब हमारे 10 प्रश्न जो, जो हैं तो जीके के हैं, आपको जीके के प्रश्न को भी बताना है कि जो भारत में कहाँ पुष्कर मेले का आयोजन होता है। जोधपुर, अजमेर, जयपुर और उदयपुर। तो यह होता है दोस्तों जयपुर में, ठीक है। पुष्कर मेले सॉरी अजमेर में होता है और आपको अच्छी तरह से पता होना चाहिए। पृथ्वी की बहन या जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है? तो आपको यहाँ पास बताना है कि पृथ्वी की बहन या फिर जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है? वेनस को, ऑनबेट को या फिर शनि को या फिर बृहस्पति को, जुपिटर को। तो किसे कहा जाता है? ये आप कहा जाता है वेनस मतलब शुक्र को। पृथ्वी का सबसे भीतर वाला भाग क्रोट किसका बना होता है? जो अर्थ है तो इसका जो सबसे इंटरनल भाग होता है वो किस पार्ट से बना होता है वो यहाँ पे आपको बताना है, किस चीज़ से बना होता है। Copper and zinc, nickel and copper, iron and zinc और आयरन एंड निकिल। तीन चारों में से जो सही ऑप्शन है वो आपका डी हो जाएगा, लोहा और निकिल से, आयरन एंड निकल से बना होता है। पीर पांजल पर्वत श्रेणी किस राज्य में स्थित है? In which state is the Pir Panjal mountain range located? Himachal Pradesh, Jammu Kashmir, Uttaranchal और सिक्किम। इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों जम्मू कश्मीर। अगला प्रश्न, भारत का क्षेत्रफल विश्व में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? तो हमें बताना है कि जो भारत का क्षेत्रफल है तो टोटल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत है। ये आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 2.4।
भरतनाट्यम किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? भरतनाट्यम किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? कर्नाटक, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। तो इसका जो सही आंसर है वो आपका नंबर हो जाएगा बी, तमिलनाडु का एक प्रसिद्ध है। भारत वन सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? भारत वन सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarter of the forest survey of India located? Chennai, Delhi, Chandigarh और देहरादून। इसका जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा आपका? डी नंबर, देहरादून। अगला प्रश्न आपके सामने, दखनी किस राज्य का लोक नृत्य है? क्या पूछा गया है? दखनी किस राज्य का लोक नृत्य है? गोवा, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और उत्तराखंड। तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों गोवा का, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? क्या लिखा गया इस पे? डचिगम वन जीव अभ्यारण्य, Similipal national park, Hazaribagh national park, Corbett national park. तो इसमें जो सही ऑप्शन है वो आपका क्या हो जाएगा? ये दोस्तों हो जाएगा आपका D number, Corbett national park. दोस्तों हमारा आज का और लास्ट का प्रश्न बहुत ही इम्पोर्टेंट आपके लिए, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती? तो हमें बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी ऐसी है जो डेल्टा नहीं बनाती है। चार ऑप्शन है आपके सामने, गंगा, महानदी, ताप्ती और कावेरी। तो इनमें से आपको बताना है कि जो आपकी सही आंसर है वो क्या होगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा दोस्तों? ताप्ती नदी, जो कि डेल्टा नहीं बनाती है। तो दोस्तों आज के हमारे तीस प्रश्न यहीं पे समाप्त होते हैं। अगर हमारी यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही हमारे चैनल पे आगे भी वीडियो को देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। और यदि दोस्तों आप PA S A postman की तैयारी कर रहे हैं, mts की तैयारी कर रहे हैं, तो हमारे चैनल के माध्यम से इसकी ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड की जा रही है WhatsApp ग्रुप के माध्यम से। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग हमारे इस चैनल को ज्वाइन कर लिए हैं ऑल इंडिया से। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारा जो चैनल बनाया गया है ये डिपार्टमेंटल ऑफ पोस्ट की प्रिपरेशन के हिसाब से है। तो इस पर काफ़ी सारे लोग, लगभग हमारे चैनल पे पचास हज़ार लोग विश्वास रखते हैं, इस पे हमारे चैनल पे जुड़े हुए हैं। तो आप भी जल्दी से जल्दी हमारे WhatsApp पे कांटेक्ट होके अपनी तैयारी को अच्छा बना सकते हैं। दोस्तों हम मिलेंगे आपसे जल्द ही अगली वीडियो में। अभी के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए गुड बाय, मस्त रहिए, हंसते रहिए, जय हिंद।